नमस्कार, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Pariksha World के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों UPSSSC 2021 पीटी के लिए जो हम क्रैश कोर्स स्टार्ट किए हुए हैं History का, उसका जो टॉपिक पांचवा है उसको आज हम पूरे डिटेल में कवर करेंगे। तथा आज हम कवर करेंगे मौर्य साम्राज्य। स्पेशली हम अशोक को इस वीडियो में कवर करेंगे क्योंकि जो UPSSSC पीटी का सिलेबस जारी किया गया है इस सिलेबस में स्पेशली मौर्य, मौर्य साम्राज्य में अशोक को हाईलाइट किया गया है। तो अशोक से रिलेटेड प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो आज का जो पांचवा टॉपिक है अशोक का मौर्य साम्राज्य से रिलेटेड, उसको पूरे डिटेल में आज हम कवर करेंगे। तो चलिए आज के सेशन को शुरू करते हैं। सेशन को शुरू करने से पहले मैं आपको सिलेबस दिखा देता हूं कि सिलेबस में अभी तक हमने क्या-क्या टॉपिक कवर करा दिया है History का। तो चलिए आज के सिलेबस को सबसे पहले देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपके सामने सिलेबस UPSSSC का, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं सिलेबस में जो हमने History का टॉपिक स्टार्ट किया हुआ है, History के टॉपिक पे अभी तक हमने सिंधु घाटी सभ्यता कवर कर लिया है, वैदिक संस्कृति को हमने कवर कर लिया है, बौद्ध धर्म को हमने कवर कर लिया है और जैन धर्म को हमने कवर कर लिया है। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं जो पांचवा टॉपिक है भारतीय इतिहास का, maurya vansh, यानी कि इसमें स्पेशली आपको पढ़ना है सम्राट अशोक को। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सम्राट अशोक के बारे में यहाँ पे स्पेशली पढ़ने को कहा गया है। तो सम्राट अशोक को आज के इस वीडियो में कवर करेंगे, यह पांचवा टॉपिक है। इसके बाद हमारा अगला वीडियो होगा गुप्त वंश रिलेटेड, समुद्रगुप्त और चंद्रगुप्त द्वितीय को इसमें हम कवर करेंगे। तो चलिए आज के सेशन को शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि सम्राट अशोक से रिलेटेड कौन कौन से इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जिनको आज के इस वीडियो में हमने सम्मिलित किया हुआ है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कुछ बेसिक जानकारी जो आपके दिमाग में होनी चाहिए मौर्य साम्राज्य से रिलेटेड, तो आप याद रखिएगा मौर्य साम्राज्य की जो स्थापना है सबसे पहले किसके द्वारा की गई थी आपको पता होना चाहिए। तो चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा। किसके द्वारा? तो चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा जो है मौर्य साम्राज्य की स्थापना की गई थी। यह प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो आप याद रखिएगा मौर्य साम्राज्य की जो स्थापना है, मौर्य साम्राज्य की जो नींव डाली गई थी यह चंद्रगुप्त मौर्य के डाला, द्वारा डाली गई थी, जो नंद वंश का शासक था घनानंद की हत्या करके। इसे आप याद रखिएगा, नंद वंश का एक शासक, शासक था जिसका नाम था घनानंद। इसी घनानंद की हत्या करके चंद्रगुप्त मौर्य ने जो है मौर्य वंश की नींव डाली थी, तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा घनानंद की हत्या करने में किसने सहायता की थी चंद्रगुप्त मौर्य की? तो चाणक्य। चाणक्य की सहायता से, चाणक्य यानी कौटिल्य जिसको हम कहते हैं, तो इसी कौटिल्य की सहायता से ही चंद्रगुप्त मौर्य ने घनानंद, घनानंद को घनानंद की हत्या करके जो है मौर्य साम्राज्य की नींव रखी थी, जिसे आप याद रखिएगा। इसके बाद जो मौर्य राजवंश है, जो मौर्य साम्राज्य है, मौर्य साम्राज्य के अध्ययन के लिए जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण सोर्स है वह माना जाता है कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है वह। तो आप याद रखिएगा मौर्य मौर्य राजवंश के अध्ययन के लिए जो सर्वाधिक उपयुक्त सोर्स यानी कि स्रोत माना जाता है, वो माना जाता है कौटिल्य रचित ग्रंथ अर्थशास्त्र, जिसे आप याद देखिएगा। तथा यह जो अर्थशास्त्र है यह पॉलिटिक्स यानी कि राजनीति पर आधारित है। यह भी कई बार प्रश्न पूछा जाता है। तो कौटिल्य के द्वारा जो अर्थशास्त्र पुस्तक लिखी गई है यह राजनीति के ऊपर है, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। उसके बाद मौर्य साम्राज्य के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी हमें मेगस्थनीज के इंडिका से भी मिलते हैं, आप याद देखिएगा। और मेगस्थनीज के द्वारा जो इंडिका नामक पुस्तक लिखी गई थी इससे भी मौर्य साम्राज्य के बारे में कुछ जानकारी हमको मिलती है, तो इसे भी आप याद देखिएगा। यह जो मेगस्थनीज था यह यूनानी शासक सेल्यूकस निकेटर का दूत था। किसका दूत था? तो यूनानी शासक जो सेल्यूकस निकेटर था इसका दूत था मेगस्थनीज, जिसी के द्वारा जो है इंडिका नामक पुस्तक लिखी गई थी। तथा यह जो मेगस्थनीज था इसने भारतीय समाज को सात जातियों में बांटा था तथा इसने कहा था कि भारत में दास प्रथा नहीं थी। इसे आप याद रखिएगा, जब मौर्य साम्राज्य था, मौर्य साम्राज्य के समय जो मेगस्थनीज था सेल्यूकस निकेटर का दूत, इसने भारतीय साम्राज्य को सात जा, जातियों में बांटा था तथा इसने कहा कि जो भारत है, भारत में कोई भी दास प्रथा विद्यमान नहीं है वर्तमान में। तो इसे भी आप याद रखिएगा, यह मौर्य काल की बात हो रही। मौर्य काल में मेगस्थनीज ने कहा था कि भारत में दास प्रथा विद्यमान नहीं थी। इसके बाद जो यूनानी ग्रंथ हैं, यूनानी ग्रंथों में चंद्रगुप्त मौर्य के लिए सैंड्रोकोटस और एंड्रोकोटस नामक शब्द का इस्तेमाल किया गया है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। यूनानी जो ग्रंथ है, यू उन यूनानी ग्रंथों में चंद्रगुप्त मौर्य के लिए सैंड्रोकोट्स और एंड्रोकोट्स नामक जो नाम है उनका प्रयोग किया गया है, तो इसे भी आप याद रखिए। कई बार यह प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। जो चंद्रगुप्त मौर्य है इसके लिए यूनानी ग्रंथों में सैंड्रोकोट्स और एंड्रोकोट्स नामक नाम का प्रयोग किया गया है। इसके बाद ये इन नामों का सबसे पहले जो पहचान थी, सबसे पहले इन नामों की पहचान की थी विलियम जोन्स ने। तो जो विलियम जोन्स थे इनके द्वारा सैंड्रोकोटस नामक नाम की जो पहचान है यह चंद्रगुप्त मौर्य के रूप में की गई थी। इससे भी आप याद रखिएगा, जो विलियम जोन्स था इसने सबसे पहले सैंड्रोकोटस की जो पहचान है चंद्रगुप्त मौर्य के रूप में की थी। तो ये सभी बेसिक जानकारी थी जो आपके दिमाग में होनी चाहिए, यहाँ से आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जा सकते हैं। अब हम बात करेंगे किसके बारे में, जो टॉपिक में मेंशन है सम्राट अशोक, उसके बारे में। तो सम्राट अशोक का टाइम पीरियड आपके दिमाग में होना चाहिए। तो इसका टाइम पीरियड था 273 ईसा पूर्व से लेके 232 ईसा पूर्व। तो यह टाइम पीरियड आपके दिमाग में होना चाहिए। सम्राट अशोक का टाइम पीरियड था 273 ईसा पूर्व से 232 ईसा पूर्व तक। अशोक का जो वास्तविक राज्याभिषेक था यह दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में हुआ था। पुराणों में अशोक को अशोक वर्धन कहा गया है। क्या कहा गया है? पुराणों में अशोक को अशोक वर्धन कहा गया है। राज्याभिषेक से पूर्व जो अशोक था, सम्राट अशोक जो था, यह उज्जैन का राज्यपाल था। भारत में शिलालेख का जो प्रचलन है यह अशोक के द्वारा ही किया गया था। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न, आगे इसके बारे में पूरे डिटेल में देखेंगे। तो भारत में शिलालेख का जो प्रचलन है यह अशोक के द्वारा ही किया गया था। अपने राज्याभिषेक के आठवें वर्ष अर्थात दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में अशोक ने कलिंग पर आक्रमण किया था। इसे आप ध्यान दीजिएगा, अपने राज्याभिषेक के आठवें वर्ष यानी कि दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में अशोक ने कलिंग पर आक्रमण किया था। सत्रह सौ पचास ईस्वी में आप ध्यान दीजिएगा, सत्रह सौ पचास में एक व्यक्ति थे जिसका नाम था टिफेन, टिफेन थैलर। क्या नाम था? एक व्यक्ति था जिसका नाम था टिफेन थैलर। इसने सर्वप्रथम दिल्ली में अशोक स्तंभ की खोज की थी। ये सभी बेसिक फैक्ट्स हैं जो आपके दिमाग में होने चाहिए, जो डायरेक्टली एग्जाम में आपके यूपी ट्रिपल एस सी के पीटी में पूछे जा सकते हैं। तो एक व्यक्ति था जिसका नाम था टिफेन थैलर, इसी के द्वारा जो है सत्रह सौ पचास में सर्वप्रथम दिल्ली में अशोक स्तंभ की खोज की गई थी। अशोक के जो अभिलेख थे उनको अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में जेम्स प्रिंसेप ने सबसे पहले पढ़ा था। यह भी फैक्ट आप याद रखिएगा, जो अशोक के अभिलेख हैं इनको सबसे पहले किसने पढ़ा था? तो जेम्स प्रिंसेप ने अशोक के अभिलेखों को सबसे पहले पढ़ा था अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में। इसके बाद अगला फैक्ट क्या है, यहाँ पे आप देख रहे हैं जो अशोक था, अशोक ने उपगुप्त नामक बौद्ध भिक्षु से बौद्ध धर्म की दीक्षा ली थी। इसे भी आप याद रखिएगा, जो अशोक था उसने उपगुप्त नामक बौद्ध भिक्षु से भिक्षु से जो है बौद्ध धर्म की दीक्षा ली थी। इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं अशोक की माता का नाम था सुब्रत दांगी। क्या नाम था? सुब्रत दांगी यहाँ पे होगा, शुभ्र होगा यहाँ पे। तो अशोक की माता का नाम क्या था? तो अशोक की माता का नाम था सुब्रदांगी। तो इनके बारे में आपको याद रखना है। तथा अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा को श्रीलंका भेजा था। इसे भी आप ध्यान दीजिएगा, जो सम्राट अशोक था इसने बौद्ध धर्म को प्रचारित करने के लिए, इसका प्रचार प्रसार करने के लिए अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा को श्रीलंका भेजा था। तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। तथा उपगुप्त नामक बौद्ध भिक्षु से इसने बौद्ध धर्म की दीक्षा ली थी। तो इसने सारे बेसिक जानकारी आपको याद रखनी है। अब हम मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट देखेंगे, अशोक कालीन अभिलेख, यानी कि अशोक काल के जितने भी इंपॉर्टेंट अभिलेख हैं उनको हम अब देखेंगे। यहाँ से आपके एग्जाम में डेफिनेटली एक से दो प्रश्न देखने को मिल सकते हैं। तो अशोक के जो अभिलेख है इनको तीन भागों में विभाजित किया जाता है। कौन कौन से भाग हैं? शिलालेख, स्तंभ लेख और गुहालेख। यानी कि जो अशोक के अभिलेख हैं इनको तीन हिस्सों में डिवाइड किया जा सकता है। कौन कौन से हिस्से हैं? तो शिलालेख, स्तंभ लेख और गुहालेख। इन सभी को हम वन बाय वन करके डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं शिलालेख को। तो शिलालेख होता क्या था? तो शिलालेख ये मुख्यतः राजाज्ञाएं व या राजकीय उद्घोषणाएं होती थी। आप याद देखिएगा, शिलालेख जो होते थे मुख्यतः ये राजाज्ञाएं या राजकीय घोषणाएं हैं। इनकी संख्या टोटल चौदह है तथा ये आठ विभिन्न स्थलों शाहबाजगढ़ी, मानसेहरा, कालसी, गिरनार, धौली, जौगढ़, एड़गुड़ी एवं सोपारा से प्राप्त हुए हैं। आप ध्यान दीजिएगा, ये सभी जो शिलालेख हैं ये इनकी संख्या टोटल चौदह है तथा ये आठ मुख्य स्थानों शाहबाजगाड़ी, मानसेहरा, कालसी, गिरनार, धौली, जौगढ़, एरगुड़ी एवं सोपारा से ये प्राप्त हुए हैं। तो इसे भी आप याद रखिएगा तथा इसमें से कुछ महत्वपूर्ण शिलालेख यहाँ पे मैंने लिखे हुए हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो ये सभी बृहद शिलालेख यहाँ पे याद देखिएगा, यहाँ पे हम ये सभी जो शिलालेख पढ़ने जा रहे हैं ये सभी बृहद शिलालेख हैं। तो ये बृहद शिलालेख हैं। तो सबसे पहला क्या है, जो प्रथम शिलालेख है बृहद शिलालेख, यह इसमें अशोक ने कहा है कि संपूर्ण प्रजा उसकी संतान है और इसी में पशु बलि की निंदा भी की गई। आप याद देखिएगा, जो प्रथम शिलालेख है इसमें अशोक ने क्या कहा है, अशोक ने कहा था प्रथम शिलालेख में कि जो संपूर्ण संतान है, मतलब संपूर्ण प्रजा है उसकी संतान है तथा प्रथम शिलालेख में ही अशोक ने पशु बलि की निंदा भी की थी। तो इसे आपको याद रखना है कि पहले शिलालेख में अशोक ने क्या कहा था, पहले शिलालेख की मुख्य मुख्य बातें क्या हैं, दूसरे शिलालेख की मुख्य मुख्य बातें क्या हैं, ये सभी एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो जितने भी शिलालेख हैं उनकी जितनी भी इंपॉर्टेंट बातें हैं उनको आपको याद रखना है, यहीं से एग्जाम में प्रश्न बनते हैं। उसके बाद जो दूसरा शिलालेख है इसमें मनुष्य एवं पशुओं के लिए निःशुल्क चिकित्सालय की स्थापना की चर्चा है। साथ ही चेर, चोल, पांड्य तथा ताम्रपर्णी जैसे दक्षिणावर्ती राज्यों का उल्लेख भी द्वितीय शिलालेख में मिलता है। तो ये भी प्रश्न कई बार पूछा गया है, तो आप याद रखिएगा, मनुष्यों एवं पशुओं के लिए जो निःशुल्क चिकित्सालय की स्थापना है तथा चेर, चोल, पांड्य और ताम्रपर्णी दक्षिणवर्ती राज्यों का जो जिक्र है यह द्वितीय शिलालेख में मिलता है। इसके बाद जो तीसरा शिलालेख है इसमें युक्त, रज्जुक तथा प्रादेशिक नामक अधिकारियों के नामों की चर्चा है, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद जो आपका पांचवा शिलालेख है, पांचवा शिलालेख में धम्म महामात्रों की नियुक्ति का उल्लेख है। आप याद देखिएगा, जो पांचवा शिलालेख है इसमें धम्म महामात्रों की नियुक्ति का उल्लेख किया गया है। इसके बाद जो आठवां शिलालेख है, आठवां शिलालेख में धम्म यात्रा का वर्णन है तथा नौवें शिलालेख में अशोक अनुष्ठान नीतियों की आलोचना करता है। आप याद देखिएगा, जो अशोक है इसने अपने नौवें शिलालेख में अनुष्ठान और नीतियों की आलोचना की है। इसके बाद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट शिलालेख है वह है तेरहवां शिलालेख तथा इसी तेरहवें शिलालेख में जो है अशोक के द्वारा जो कलिंग युद्ध किया गया था उसी का वर्णन मिलता है। आप ध्यान दीजिएगा, जो तेरहवां शिलालेख है इसमें प्रसिद्ध कलिंग युद्ध का वर्णन मिलता है जो अशोक के द्वारा किया गया था। इसी में जो है अशोक ने आठ आटविक जातियों को चेताया भी, आप याद देखिएगा। इसी तेरहवें शिलालेख में अशोक ने जो है आटविक जातियों का, आप याद देखिएगा यहाँ पे आठ नहीं होगा, तो यहाँ पे आटविक जातियों को अशोक ने चेताया इसी तेरहवें शिलालेख में। इसके साथ ही जो तेरहवां शिलालेख है, तेरहवां शिलालेख में निम्नांकित पड़ोसियों की चर्चा भी की गई है। पड़ोसी कौन कौन से हैं? तो सीरिया के राजा एंटियोकस द्वितीय, मिस्र के शासक टॉलमी द्वितीय, मकदूनिया के शासक एंटीगोनस, सिरिन के शासक मगस और एपिरस के शासक अलेक्जेंडर। तो इन सभी शासकों का जिक्र भी तेरहवें शिलालेख में किया गया है अशोक के। तो ये सभी बृहद शिलालेख थे जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं।
इसके बाद आगे हम देखेंगे जो लघु शिलालेख है इनको, तो माइनर रॉक एडिक्ट्स, तो मास्की, गुर्जरा, उद्गोलम, नेट्टूर, ये लघु शिलालेखों में, ये लघु शिलालेख है तथा इन चारों में जो है अशोक नाम का उल्लेख मिलता है। आप याद देखिएगा ये जो चार लघु शिलालेख हैं मास्की, गुर्जरा, उद्गोलम तथा नेट्टूर, इनमें जो है अशोक नाम का उल्लेख मिलता है, जबकि बाकी जो अन्य शिलालेख हैं उनमें अशोक का नाम देव नाम पियदसी है। तो इसे भी आप याद देखिएगा, सिर्फ चार लघु शिलालेखों को छोड़कर मास्की, गुर्जरा, उद्गोलम और नेट्टूर, इन चार लघु शिलालेखों को छोड़कर बाकी अन्य शिलालेखों में अशोक का जो नाम है वह देव नाम पियदसी है। तो इसे भी आप याद रखिएगा तथा इन चार लघु शिलालेखों में अशोक को अशोक नाम से उल्लेख किया गया है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। इसके बाद जो भाबरू लघु शिलालेख है अशोक की बौद्ध धर्म की आस्था के संदर्भ में सूचना देता है। आप याद रखिएगा जो भाबरू और लघु शिलालेख है यह अशोक की बौद्ध धर्म में आस्था के संदर्भ में सूचना देता है, तो इसे आप याद रखिएगा। अब हम देखेंगे स्तंभ लेख। हमने शिलालेख तो देख लिया, अब हम देखेंगे स्तंभ लेख। यहाँ से भी प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकते हैं। तो पहला जो इंपॉर्टेंट अशोककालीन स्तंभ लेख है वह कौन सा है? प्रयाग स्तंभ लेख। तो यह जो प्रयाग स्तंभ लेख है यह पहले कौशाम्बी में स्थित था तथा इस स्तंभ लेख को अकबर ने इलाहाबाद के किले में स्थापित करवा दिया। इसके बाद जो दिल्ली टोपरा का स्तंभ लेख है इसे फिरोज शाह तुगलक के द्वारा टोपरा से दिल्ली लाया गया था। इसके बाद जो दिल्ली मेरठ का स्तंभ लेख है इसको फिरोज शाह तुगलक के द्वारा मेरठ से दिल्ली लाया गया था। तो इनके बारे में भी आपको याद रखना है। इसके बाद कुछ अन्य स्तंभ लेख कौन कौन से हैं तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कौशाम्बी का जो स्तंभ लेख है इसको रानी का अभिलेख भी कहा जाता है। ध्यान दीजिएगा, जो कौशाम्बी का स्तंभ लेख है इसको रानी का अभिलेख भी कहा जाता है। इसमें अशोक की जो रानी है कावू कारुवाकी, अशोक की रानी कारुवाकी और उसके पुत्र तीवर का उल्लेख भी मिलता है। तो जो कौशाम्बी का स्तंभ लेख है इसमें अशोक की रानी कारुवाकी और उसके पुत्र तीवर का उल्लेख मिलता है तथा कौशाम्बी स्तंभ लेख को रानी का अभिलेख भी कहा जाता है। रुम्मिनदेई इंपॉर्टेंट अभिलेख है। तो यह जो रुम्मिनदेई स्तंभ लेख है इससे ज्ञात होता है कि अशोक ने लुम्बिनी में बलि यानी कि धार्मिक कर माफ कर दिया था तथा भाग यानी कि भू राजस्व की राशि को वन बाई सिक्स से घटाकर वन बाई एट कर दिया था। यानी कि रुम्मिनदेई का स्तंभ लेख है, इससे पता चलता है कि जो अशोक था उसने धार्मिक कर को माफ कर दिया था तथा भू राजस्व की जो राशि थी राशि थी उसको भी घटा दिया था। इसके साथ ही जो रुम्मिनदेई अभिलेख है इससे मौर्यकालीन करारोपण पद्धति का पता चलता है। इसी कारण जो है रुम्मिनदेई अभिलेख को आर्थिक अभिलेख भी कहा जाता है तथा यह सबसे छोटा स्तंभ लेख भी है। तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा, जो रुम्मिनदेई अभिलेख है यह सबसे छोटा अभिलेख स्तंभ लेख भी है तथा इसे आर्थिक अभिलेख के नाम से भी जाना जाता है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। अब हम देखेंगे जो लास्ट आपका बचा अभिलेख किस श्रेणी का, गुहा लेख, काफी इंपॉर्टेंट है भी है। तो गया, बिहार में जो जगह गया है, गया स्थित बराबर की पहाड़ी में तीन गुफाओं की दीवारों पर अशोक के लेख उत्कीर्ण हैं, जिनमें आजीविकों को यह गुफाएं दान में दिए जाने का उल्लेख है। इसे भी आप ध्यान दीजिएगा, गया बिहार में जो बराबर की पहाड़ियाँ हैं इनमें तीन गुफाओं की दीवारों पर अशोक के जो लेख हैं वे उत्कीर्ण हैं, जिनमें आजीवकों को यह गुफाएं दान में दिए जाने का उल्लेख है। बराबर की बराबर आप याद देखिएगा, जो बराबर की पहाड़ियां हैं इसमें अशोक ने आजीवक संप्रदाय के लिए चार गुफाओं का निर्माण करवाया था। अशोक के जो अधिकांश अभिलेख हैं प्राकृत भाषा में और ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं, किंतु शाहबाजगढ़ी और मानसेहरा के जो लिपि है वह खरोष्टी में। तो आपको याद रखना है अशोक के जो अधिकांश अभिलेख हैं या तो प्राकृत भाषा में है या ब्राह्मी लिपि में लिखे गए, परंतु शाहबाजगढ़ी और मानसेहरा की जो लिपि है वह खरोष्टी है। तो ये सभी फैक्ट आपको याद रखना है। इसी तरह से जो मौर्य वंश का जो ये टॉपिक है हम समाप्त करते हैं तथा अशोक से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बन सकते थे उसको हमने कवर कर लिया है। अगर आपके पीटी एग्जाम में और अशोक से रिलेटेड कोई भी प्रश्न पूछा जाएगा तो इस वीडियो से बाहर नहीं पूछा जाएगा। तो कल फिर मिलेंगे हम एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.